आप किसी खाने को देखके कैसे बता सकते हो कि हो टेस्टी आई या नहीं बट फिर भी पूरी फूर्ड इंडस्ट्री अपने खाने को एड़टाइस कर रही है सारी बड़ी और एच्छी फूर्ड चेंस खाने से ज़ादा उसकी प्रेजेशन पर फोकस करती है क्योंकि टेस्ट मैटर नहीं करता जो चीज़ मैटर करती है वो है उसकी मार्कटिंग आप कोई भी बिजनस कर रहे हैं बेशे को प्रोड़क्ट बेस्ट है या सर्विस बेस्ट मार्कट कर सबसे अच्छा प्रोड़क्ट उठाने से आप सकसेस्फुल नहीं हो सकते अब कस्टुमर के मार्कट बेस्ट कर प्रोड़क्ट दिखा इस तरीके से रहे हो अब कस्टुमर के माइंड बे आप अपना पर्सेपशन कैसे छोड़ेंगे इस चीज़ की उपर ब्रैंट्स क्रोड़ों खर्च कर देते हैं परसेपशन मेल्ट करने के एक बड़ी मेशूर एक्जेंपल देता हूँ आपको 1970 फुटबॉल के वर्ल्ड काप में पुमा की तरफ से पहले फुटबॉलर को एक लाख बीस हजार डॉलर उस दोर में दिये गए थे जिसका लोगा मेरी हर वीडियो में पीछे लगावा नजर आता है और मैं अपनी हर दूसरी तीसरी वीडियो में अपने स्टोर की पेहनता हूँ जैसे ये शिर्ट और ये वाउच मेरे अपने स्टोर की है मार्किट में दूसरी चीज सक्सेस्फुल होने के लिए जरूरी है यूनीक सेलिंग पॉइंट यूएसपी के आपके पास कौन सी ऐसी चीज है कौन से ऐसा फेक्टर है जो मार्किट में दूसरे लोगों के पास नहीं है जब मैंने अपना ओनलाइन क्लोफिंग स्टोर स्टार्ट किया तो मैंने नोटिस किया कि बाकी ओनलाइन स्टोर अपना प्रॉफिट मार्जन बहुत सादा रखते हैं मैंने अपना प्रॉफिट मार्जन ना होने के बापर रखती है झाल झाल